बिस्मिल्य रावाई रहीं, असलाम लेकुम फ्रेंड्स, आप देखरें है मारा यूटीब चैनल CAC गाइड ओफिशल और मैं हूं मुहमा दिर्फानुला, स्टार्ट करते हैं चाइना स्कॉलर्शिप के अड्मिशन स्टार्ट हो चुके हैं, CAC, Chinese Government Scholarship, China Scholarship Council के अड्मिशन स्टार्ट हो हुए है, वो है BIT, Beijing Institute of Technology, ठीक है, मैं इसको पहले आपको बताऊँगा, इधर कोन-कोन से डाकुमेट्स, वर्बली बताऊँगा, उसके बाद, मैं आपको लेकर जाऊँगा, कैसे आपने फाइंड करने है, Scholarships, कैसे आपने गूगल में जाके सर्च करना है, और कौन-कौन से डाकुमेट्स रिक्वाइड है, वो सारे चीज़े मैं इन्शाल आपको बताने कोशिश करूगा, पहले मैं आपको वर्बली बता देता हूँ, ठीक है, Beijing Institute of Technology के एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं, और उनका जो पहले राउंड है, पहले राउंड जो स्टार्ट होगा, पंदरा अक्तूबर से स्टार्ट होगा, और जाएगा जी, पंदरा फेब तक, पहला राउंड इसमें, वो रिक्मेंडड का गया, कि इसमें आप अपाँएएग करनें, बेतर होगा, ना भी करनें, तो कोई इसमेंड़न के डाकॉमंट पूरे नहीं है या जो भी साथ किताब है, तो वो भी, कोई इतना बड़ा वस्रान रहे है, लेकि जिनके पास डाकॉर्ट सारे कुछ, सारा कुछ है, तो वो, जह है, अपलाए टेक होगा यह इसमें अपने बंदे सेलेक्ट कर लेंगे यह अपने बंदे मतलब के इस पर लेंगे जो जिन-जिन को सेकेंड राउंड में विलिवेशन की जाएगे उनकी ठीक है पैला राउंड और दूसरा रोंड यह दो राउंड बना दिया लास्ट टाइम इनका ऐसा ही सीन था और जो सेल्फ के लिए था सियसी स्कॉलर्शिप के लिए तो अगर सेल्फ के लिए कोई करना चाहे 15 करते हैं स्कॉलर्शिप को ठीक है अब कोर से चीजें है कि सबसे करने थे काएख एक कना से वख कहने करने शीदध करना है यहां पर फीर से म 있으 contradictiveness और के थियुक्रियर का प्रें थी घराउंड टाना ठीक है तो सिस उसी करना कौने कैसे लिए करना है वह इस पहर scarsheres के लिबा मैं वीडियो बनाऊंगा updated वीडियो तो वो इन्शाला इस वेबसेट पे पोस्ट लगाऊँगा वीडियो भी बनाऊँगा इसके बाद इन्शाला फोरण लिए CSE का form और University का form कैसे fill करना है वो सारी चीज़े आप इंशालला मैं आपको बताता रहूँगा सवालों के जवाबों को भी साथ कवर करते रहेंगे इंशालला जिनकी बागी तो ठीक है तो पहला CSE का form हो गया CSE का form जैसे fill करेंगे, submit करेंगे उसके बाद आएंगे उस्टी पोर्टल पे उस्टी पोर्टल पे उनका अपना form वो submit करेंगे और 600 RMB जो इनकी application fee है लेकिन वो initial review आपका clear होगा आपके evaluation करेंगे documents की तो उसके बाद ही आप fee आपको pay करनी होगी ओक्यों हो गया, हो सकता है वो fee अगर आपको fee का कहा जाए तो आपके लोहे पे लकीर admission हो जाएगा लेकिन mostly ऐसा होता है अगर आप fee pay करते हैं जब आपको initial review आपके document is clear हो जाते हैं तो आपका admission almost confirm हो जाता है लेकिन शेयोटी फिर भी नहीं होती ठीक है और उसके बाद है पासपोर्ट आपके पासपोर्ट करना चाहिए degree जो है notarized copy जो आप original degree आपकी होगी उसको कराना है photo copy जो आपने मैं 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 बिता जूआ जूआ होगी उनके चहरी बगईरा में जाके परगया है हैं। बanne कराड़ स्थी intimidating यह दो सतरु ओ गया है। ऐसके बाद मैंकि अन्य लिचिन अम सकते कि मोड़ायाट में आप कर दो सेंपला में कर दोओंगा कि आप जिन Deep study brand बना दिया, recommendation letter आपके पास होना चाहिए, दो recommendation letter physical examination form आपके पास होना चाहिए ठीक है, यह journal documents है और English proficiency certificate आपके पास होना चाहिए, no criminal certificate record वो भी आपके पास होना चाहिए मतलब यह required documents है इसके बाद acceptance letter acceptance letter का कुछ इस तरह लिखा होगा जब मैं इस पे वीडियो बनाऊँगा, इस वीडियो क्या बनाऊँगा जब यही वीडियो, इसका यह, जब मैं computer screen पे आपको ले के चलूँगा, इस ही वीडियो में इंशाल्ला, तो उसमें आपको जो है मतलब कि CAC फिल करने के बाद, जब यूएस्टी का फिल करके बताऊँगा, अगर तो वहाँ पे documents का section में इस यह जो, the documents में नहीं कहा है, recommendation form for international students by bit professor, अगर तो यह लाजमी हुआ, में without upload किये हुए, इससे आगे next option पे ना जा सके, that means कि यह necessary है, ठीक है, मुझे लगता है कि यह शाहिद necessary हो, last time ऐसा हुआ था, अगर आपके पास bit professor means कि अगर आपके पास यह acceptance letter नहीं है, तो आप कोई भी black page upload करके, आगे चले जाए, form submit कर दें, बाग की जब आपको बाद मे करने जाऊँगा, इन्शाला जब online करूँगा, तो उसमें मैं आपको बताऊँगा, कि अगर तो यह documents, red star लगा हुआ, that means कि important है without this letter, you cannot proceed your application further, ठीक है, तो उसमें जो है, फिर यह लाजमी होगा, अगर वैसे ही optional हुआ, तो that means कि यह optional होगा, वो जब form पे जाएंगे पता चले जाएगा, ठीक है, तो यह थी required documents, और यह सारी चीजें, basic चीजें मैंने आपको बता दी है, admission properly इनके start होगे है, चाइना में अब ऐसा हो जाएंगे, 15 October के बाद mostly start हो जाते हैं, हमारी उन्वस्टी का भी इन्शाला हो जाएगा start, जैसे ही इसके start होगे, तो मैं इन्शाला आ documents चाहिए, इसमें एक और चीज़ मैं आपको बताना भूल गया, financial guarantee letter, financial guarantee letter ये क्या बला है, ये भी एक document है, इसमें अब last time मेरे खाल में, मुझे याद निया कि मैंने अप्लोड किया था या नहीं किया था, इसमें आपने बताना होता है, कि आप उस पे sign वगरा करने होता है, कि हाँ भी आपने कोई और scholarship जो है, इस तरह कोई ले तो नहीं रखी, तो वो मैं, उसका exact format जो है, वो मैं किसी अभी जीन का student का admission हुआ है, तो उन से मैं पता करके, अगर मुझे मिला, तो वो मैं upload कर दूँगा, website पे और बता भी दूगा, जब computer screen पे जैसे ही आउंगा न, इसके बाद तो उसमें मैं आपको बता दूँगा कि ये financial guarantee letter का, ये sample है, ठीक है, उसमें आप changes करके वो upload कर सकते हैं, क्योंकि ये document मुझे अभी miss हो गया था, तो ये था सारा कुछ, और admission स्टार्ट हो चुके है, इसके अभी चलते हैं हम computer screen पे, भाई हम आगे है computer screen पे, computer screen प आपने Google Chrome open करना है, और Google बे टाइप करना है, CAC Guide Official, ठीक है, मुझे नजदा लगा हुआ है, full time वीडियो में चले record करने कोशिच करना हूँ, आवाज पतनी सही हा रही है, तो आपने वो बरदाश करना है, next इसका कभी में solution निकालता हूँ, Google बे आपने टाइप करने CAC Guide Official और पहले लिक पे कर देना है, click, ठीक है, आप पहुझ जाएगे हमारी website CAC Guide Official.com पे, ओके, यहाँ पे, अगर इंफरमेशन इदर ना वी ले तो आपको ये CAC Scholarship Admission 2024-25 वाली category मैंने बना दिया, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है, इदर BG Institute of Technology, जो पहले USTGC के admission अभी start हो अपना अपना अप्लोड कर दी है, तो वो है, इसमें क्या है, इसमें अथार्टी आपको पता है, Chinese Government Scholarship है, ठीक है, Media Institute of Technology, University का नेम है, मास्टर और P.A.T. वालू के लिए स्कॉलर्शिप है, फूली फडडेड है, सब चीज फ्री है, 3000 आरेमी मास्टर के लिए और 3500 आरेमी जो है, वो PhD के लिए, जस्त आउनलाइन अपलाए है, कोई डॉक्मेट सेंडी करने, कुछ भी नहीं करना, अब डेडलाइन इसकी क्या है, 15 अक्तूबर 2003 से शुरू होती है, 15 2014, यह इनका फस्ट राउंड है, रिकमेंडेड, मतलब कि हम आपको रिकमेंड यह करेंगे, इस आप अपलाए करने, ठीक है, इसका मतलब मार्ची टेक नहीं है, इसमें जो सेलेक्शन जिनकी होगी, वो ऐसे समझे, अगर उनके फस्ट राउंड में उनके पास अगर 50 सीटे हैं, तो सेकंड राउंड में भी 20 सीटे होगी, मतलब राउंड होगी, पहले समें 25 हैं, दूसर 12 फेब से 15 अपरिल तक, 15 अपरिल 2024, यह सेकंड राउंड हैंड का, ठीक है, तो अगर आप पहले राउंड में अपलाए करते हैं, आपके ड़कमेट्स पूरे नहीं होते हैं, कोई चीज रह जाती हैं, या आपको लेट पास चलता है, या अक्सेप्टेस आपको बात में मिल जिन की सेलेक्शन होगी, वो फिर जिन्हों यहाँ पर अपलाए कर रहा होगा, वो कप कर रहा होगा, जिन्हों नहीं किया होगा, वो फिर नेक्स राउंड में अपलाए कर रहेंगे, यह नहीं कि आपने इस राउंड में अपलाए कर दिया, तो इसमें भी आप अपलाए कर करेंगे क्या है सारे इंटरेशन के लिए 35 और पीडी के लिए 40 साल है यह तो एक डिफॉल्ट है चाइना में चालराइड सिस्टम ठीक है और अगर कहीं पेंट्विशन वह पच्छी साल होती है तिक लिए के साथ काम चल जाता है आइट्स की ज़रूरत नहीं है मेरे दोस्त हवाब इसमें पढ़ रहे हैं दोस्त हवाब इसके जानने वाले यहां पर पढ़ रहे हैं ठीक है अच्छा अपलाए कैसे करना है अब पहले तो आपने करना है फॉर्म फिल CSE का ठीक है यहां पर क्लिक करेंगे आप CSE के फॉर्म कैसे फिल करना है यह 2022-23 की वीडियो है मैं नहीं वीडियो इन्शाला एक अपडेट बना दूगा ठीक हो गया CSE का फॉर्म हो गया फिल जैसे आप CSE का फॉर्म फिल करेंगे उस फॉर्म को कर लेंगे डाउनलोड वह मैं सारी चीज़ आपको फिल करके यहां पर बताऊंगा अगर आपने पुरानी वाली वीडियो देखनी है तो यह देख सकते हैं एक दो चीज़े चेंज होई हैं बा को बी इंशाल्ला मैं आपको इस पर नेक्स्ट वीडियो रहा हूँ इस पे भी एक वीडियो बनाऊगा फिल हल अगर मैं आप उनस्टी को पॉर्म पर ले जाम ना तो शॉर्म नहीं कर रहा है क्योंकि यह 15 सप्टेंबर सरी 15 अक्तूबर से यह डैलाइन स्टार्ट हो रही ह हैं आपने स्टेटिस चेक कर दे रहा है स्टेटिस कैसे चेक करना है वह भी मैं आपको ऑनलाइड पोर्टल पर जाके ही समझा तको अब यह को मैंने बता दिया तो आपको समझ नहीं आएगी अब 600 आरें भी अप्लिकेशन फी है लेकिन आपका क्या होगा इनिशियर भी जब का crack कर रहें उसके उसका का क DISCSub कर लेंगे फिर आपके क्रेंड़ निशन करेंगे उस डाक्रण कर्याव अगर कोई मसला आ जाते हैं फिर आपको दुबारा करें यह आपको ठीक नहीं आप इसको दुबारा अपडेट करें तो अपडेट करके दुबारा आप से सब्सक्राइब करना होगा तो उस इनिशियल रिव्यू के बाद या उनको लगा कि आपकी अप्लिकेशन को आगे आप आपको आपको क्या करना होगा 600RM आपक्लिकेशन फीपे कर रही होगी ओके अच्छा नेक्स्ट है जी यह ना रिफंडेबल होगी यह आपको वापस नहीं की जागी ठीक है तो यह इस आपने प्रस्पेक्ट्स लेते हैं उनका हजार दो हजार रुपाय का या इस तरह यह तो यह आपने पे करना होता है, without this, आपके अप्लिकेशन आगे प्रसीड डे की जाती, ओकी हो गया, तो इसका आपने चोट देना, इसको आप 600 RMB बात में पे आपने करना होगा, जब आपको पे करने का कहें, इसका मतलब यह भी नहीं कि आपका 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 एडिविशन का फॉर्म है, यह वो, लेकिन चांसिस बढ़ जाएंगे, आपके अगर आपको यूस्टी 600 RMB अप्लिकेशन दिफीका कहती है, अगर आपके नहीं होनी चाहिए, अगर आप साथ में समेस्टर में पढ़ रहा है, तो आपके पास अटिकेट होना चाहिए, ओके होगा, वो भी नोटराइस होना चाहिए, ट्रांस्क्रिप्ट आपके पास वोनी चाहिए, कि अगर आपके पास T dict नार्स क्फर्वा करने की विसना है उन नी को आप के तौर पर यूज करें तो यह अगर यह और एक डारेक्टर यहां दूसरा असिस्टेट पॉफइसर नहीं तो आंसिस्टेट फेशर काभी ओके घै कोई बसला नहीं है चल जाएगा गर नहीं है तो फिर अस्टेट परफेसर इस ओके ठीक है स्टुएट्स के एकसेप्ट होए हैं ओके passport copy यह होने चाहिए physical examination form blood test भी आपका साथ होना चाहिए यहां पर blood test लिखना भूल गया blood test आप जब physical examination form बनवाएंगे blood test का sample मौझूद है अगर आप लिखे blood test blood test sample ठीक है CAC guide official गुगल में लिखेंगे कौन को से test कराने है वो आपको यहां से बिल जाएगा यह blood test report sample for china scholarship आपको यह वाले test आपने यह वाले कराने है ठीक है किदर गया किदर गया किदर गया यह हां यह इस तरह अगर आप को आप इसको प्रिंट कराएं अपनी detail लिखें और यह सारी चीज़ें आपको जो है यह ले जाए अपने hospital में साथ ही यो भी आपका डिएच की टिवेच की आप यो भी पढ़ता है वहां से आप जाएं और यह test कर वाले यह जो और उसके बाद स्टैंप और साइन यहां पर कोई publications वगरा वो सारी चीज़ें तो आप यहां पर वो कर दें ठीक है recommendation letter for bit professor international students by bit advisor means कि यह acceptance letter है अब यह acceptance letter इसमें लाजबी है या नहीं है यह जब मैं online form में जाऊंगा ना दो ती दिर बाद इन्शाला जैसे वह portal cover करेगा open तो उसमें मैं जा कि बताऊंगा कि यह वाला document का compuls इसरी है या नहीं last time तो था कि उन्होंने का कि black page upload करने तो आपका यह आपके application आगे proceed की जाएगी इस वर्दबा हो सकता है और उन्हें optional कर दिया हो या फिर हो सकता है उन्होंने जो है last week कर दिया हो इडिटरी कर दिया हो black page वा option नहीं है okay financial guarantee letter यह भी मुझे लगता है optional है मैं इस university में ही हुए है तो मैंने उन्होंसे पुछा कि यह मुझे लगता है अपको बताया था कि आपने क्या upload कर नपपउचे मैंने क्या बताया था विश्री ज frames में आपने इस वे नहीं था तो अच्छा मैंने आप लोड हो सकता है कि यह optional हो या जा डाल देटीज डाली हो लेकि जब मैं इसके युस्टी पोर्टल के फॉर्म पे जाओंगा रहे इंचाला उस वक्त ये मैं देखूगा आपको बता सकूँगा कि ये यह मैंदेटरी है यह ओप्चिनल है यह इसकॉलर्शिप के लिए नहीं है यह अपको बता है तो यह आप देख लिए गार आपके पास होना चाहिए यह यह पर आप यह क्लिक यह है तो गैट ना यह मेजर यह मेजर की जो है वो लिस्ट आप देख सकते हैं ठीक है तो यह आप देख लिजेगा कौन-कौन से मेजर है मासर के लिए यह है और पीडी वालू के लिए यह है और ट्यानिट और टॉट यह है ठीक है तो इसमें अगर आप इसमें से आपका मेजर है तो यह आप कर सकते हैं यह सारी चीज़ें भई है ऑफिचल जो है इनकी एडवर्टाइजमेंट ओके सारा कुछ मैंने आपको बता द कि अगर आपको लगता है कि आपको इनफर्मेशन यहां से भी लेगी तो आप जूड़े रहिए सब्सक्राइब का मैं बिल्कुल नहीं कहूँगा भई वह आपकी अपनी बर्जी है क्योंकि जो आपका राइट है वो आपका राइट है मैं आपके सब्सक्राइब करें हाँ का आपको कोई विडियो मैं यहां बीला अफलोड करता हूं कि आपके बीच पीश है कोई और इनफर्मेशन के लिए सब्सक्राइब है नहीं किया था हम नैं तो स्कॉलर्शिप के लिए तो इस्यी विजा से मैं नहीं कोगा सब्स्राइब करें हाँ अगर आपको लगता है क वो बयाद रिगा, आलावे.